हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका गेट It Clear चैनल पर। दोस्तों, आपके NIFT Kangra ने Admit Card Release कर दिए हैं वेरियस पोस्ट के लिए। तो आइए हम जल्दी से जान लेते हैं कि किन पोस्ट के लिए आपके Admit Card Release हुए हैं और आपने उसको कैसे डाउनलोड करना है। देखो दोस्तों, सबसे पहले आपने गूगल पे डालना है NIFT Kangra और जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे तो आपके पास ऐसा पेज खुल के आएगा और यहाँ पर आपने क्या करना है, होम कांगड़ा डैश निफ्ट वाला ऑप्शन जो है इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही हम इस पे क्लिक करेंगे हमारे पास नेक्स्ट जो है ये वाला पेज खुल के आएगा। इसके बाद आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर आपको राइट साइड पे एक होम, अ, का जो बटन है वो अपीयर हो रहा होगा। आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर उनका होम पेज जो है वो खुल जाएगा। गाइस, तो यहाँ पर देखोगे आप वी आर हायरिंग में सबसे पहले आपका आ रहा है list of eligible and ineligible candidates for the post of J T O slash J H T, senior M I S coordinator, M I S coordinator, software engineer and junior software engineer. ठीक है गाइस, आपने इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट पेज आपका ये वाला खुल के आ जाएगा। देखो दोस्तों, सबसे पहले टॉप पर यहाँ पर आ रहा है डाउनलोड एडमिट कार्ड और यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं आपको। गाइस, यहाँ पर देखो, अ, जब आप इस पे जाएँगे junior Hindi translator slash junior translator officer, जैसे ही आप इस चीज़ के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एलिजिबल और नॉन एलिजिबल कैंडिडेट्स की जो लिस्ट है वो आपके पास खुल के आ जाएगी। तो गाइज, यहाँ पर मैंने एलिजिबल कैंडिडेट की लिस्ट यहाँ पर लगा दी है। देखो यहाँ पर आपने स्टेटस चेक करना है प्रोविजनली एलिजिबल, और जो आपके इनएलिजिबल कैंडिडेट है यहाँ पर उनके लिए स्टेटस आएगा कि आपने रिक्विजिट क्वालिफिकेशन को नहीं फुलफिल किया है तो उसके, अ, अ, कारण आपको इनएलिजिबल जो है वहाँ ठहराया गया है। तो गाइज, आपने ऐसा ही करना है। अगर आपने सॉफ्टवेयर इंजीनियर का भर रखा है तो आपने इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है और इसके अकॉर्डिंग आपकी लिस्ट जो है वो वहाँ पर खुल के आ जाएगी। गाइस देखो यहाँ पर मेंशन करके रखा है इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन में, provisionally eligible candidates are required to appear for the written examination to be held on 13 March 2022 in Delhi. तो यहाँ पर आपने इंस्ट्रक्शंस को अच्छे से रीड ऑन करना है, ठीक है। तो यहाँ पर गाइस जैसे ही हम इस पे क्लिक करेंगे डाउनलोड एडमिट कार्ड, तो उसके बाद आपके पास जो है वो ये वाली चीज़ खुल के आ जाएगी। और गाइस यहाँ पर आपने जो है कैंडिडेट एप्लीकेशन नंबर, अपने यहाँ पर सारी की सारी डिटेल डालनी है और यहाँ से लॉगिन कर लेना है। गाइस फिर इसके बाद ही आपके लॉगिन आईडी के पास आपका जो है वो एडमिट कार्ड का ऑप्शन आएगा और आपने उसको क्या कर लेना है, वहाँ से डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो गेट It Clear चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, have a good day. Guys, इसके रिगार्डिंग और भी कोई लेटेस्ट अपडेट आएगी तो मैं ज़रूर आपके साथ उसको शेयर करूंगी। All the best for your written examination.